नमस्कार दोस्तों, मेरी और मेरे परिवार की तरफ से आप सभी लोगों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 25 शेयर्स बताने वाला हूं जो लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छी रिटर्न्स जनरेट कर सकते हैं और आपके घर में हमेशा दिवाली की खुशियां बनी रह सकती हैं। अब दोस्तों इस वीडियो में जिन 25 शेयर्स को मैंने आज जगह दी है वहां पर बहुत ज़्यादा रिस्की शेयर्स नहीं है। ये शेयर्स के नाम आपने हमेशा सुने होंगे और इन शेयर्स को आप रेगुलरली जब जब इन शेयर में एक अच्छा खासा गिरावट आए इनको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करिए। जो भी शेयर्स इनमें से आपको अच्छे लगते हैं, जो सेक्टर्स आपको अच्छे लगते हैं उनमें आप इन्वेस्ट करिए तो एक अच्छी वेल्थ आप stock market में क्रिएट आराम से कर पाएंगे। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बुक सजेस्ट करना चाहूंगा, साइकोलॉजी ऑफ मनी। ये बुक आपको समझाती है कि कैसे आप मनी की साइकोलॉजी को समझकर एक अच्छी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। आप ये समझ सकते हैं कि जो लोग ऑलरेडी अमीर बने हैं उन्होंने ऐसा क्या किया था जिसकी वजह से वो इतना अमीर बन पाए। अब अच्छी बात क्या है कि इस बुक को आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। इस बुक की समरी को आप सुन सकते हैं KukuFM पे। KukuFM इंडिया का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है। दस हजार प्लस से ज्यादा की ऑडियो शो लाइब्रेरी इसके पास है। 4.5 से ज्यादा यहाँ पर गूगल प्ले पे रेटिंग इसकी है और आप अपनी रीजनल लैंग्वेज में भी इस बुक को सुन सकते हैं। hindi, इंग्लिश, मराठी कोई भी आपकी रीजनल लैंग्वेज है उसमें आप इस बुक को सुन सकते हैं। और अभी चल रहा है यहाँ पर दिवाली सेल जिसमें आपको 50% सब्सक्रिप्शन पे डिस्काउंट मिल रहा है और उसके साथ साथ 10 लाख रुपए तक के इनाम जीतने का मौका मिल रहा है, कार, गोल्ड कॉइन और बहुत सारे वाउचर्स जीतने का मौका मिल रहा है। बनाइए ये Diwali Kamyabi wali, link डिस्क्रिप्शन में दे दिया मैंने, जाकर डाउनलोड कीजिए और बुक सुनना शुरू कीजिए। तो दोस्तों अगर मैं शेयर्स पे यहां पर बात करता हूं तो बैंकिंग सेक्टर से हमने तीन शेयर रखे हैं। बहुत ज्यादा डिटेल में इस वीडियो में मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि इन ऑलमोस्ट सभी कंपनीज पे मैंने डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है। तो अगर आपको सिर्फ 25 शेयर्स देखने हैं तो आप वीडियो की एंड में चले जाइए, वहां पे मैंने लिस्ट ऑलरेडी दे दी है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं इन कंपनीज पे तो बैंकिंग सेक्टर में तीन बैंक्स पे आप आराम से रिलाई करके चल सकते हैं क्योंकि ये इंडिया के सबसे बड़े बैंक्स रहने वाले हैं। कोटक महिंद्रा बैंक, उसके बाद आ जाता है आपका आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक। अब यहां पर ये तीनों ही बैंक्स काफी अच्छे बैंक्स हैं। अब कभी एक पीरियड ऐसा आएगा कि इन तीनों में से कोई एक बैंक रिटर्न देगा, कभी कोई और बैंक रिटर्न देगा, लेकिन ओवरऑल ये तीनों ही काफी अच्छे बैंक्स हैं जिनको आप रेगुलरली हर अच्छे डिस्काउंट पे ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं। दूसरा सेक्टर आ जाता है आईटी सेक्टर। आईटी सेक्टर में अभी काफी अच्छी खासी गिरावट है तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एक अच्छा मौका यहां पर आईटी सेक्टर दे रहा है। आईटी सेक्टर में चार कंपनीज पे बात करता हूं मैं बहुत ज्यादा। पहला है इन्फोसिस, इन्फोसिस पे हमने डिटेल्ड वीडियो रिसेंट में की थी। टीसीएस आ जाता है दूसरा, तीसरे आ जाता है केपीआईटी टेक और चौथी कंपनी आ जाती है यहां पर हैप्पीएस्ट माइंड। तो ये चार कंपनीज हैं जो काफी अच्छी लगती हैं, लेकिन इनमें से कुछ कंपनी है जो काफी अच्छी रिटर्न्स दे सकती है, तो आपको इन्वेस्ट करते हुए उस चीज़ का भी यहाँ पर ख्याल रखना है। इसके बाद आता है एफएमसीजी सेक्टर। एफएमसीजी सेक्टर में तीन कंपनीज, पहली हिंदुस्तान यूनिलीवर, एक इतना बड़ा ब्रांड है कि जो भी आप लोग अपना ब्रांड घर में यूज करते होंगे एचयूएल का कोई ना कोई प्रोडक्ट तो आप इस्तेमाल कर ही रहे होंगे। दूसरी कंपनी एफएमसीजी सेक्टर में डाबर। डाबर भी एक बहुत पुरानी और ट्रस्टेबल कंपनी है जो आपको एक कंसिस्टेंट 8-10% की रिटर्न लॉन्ग टर्म में जनरेट करके दे रही है और आने वाले टाइम में भी अच्छी रिटर्न्स जनरेट करके देने वाली है। बस आपको ख्याल क्या रखना है कि आपको किस प्राइस पे इन कंपनीज में पैसा डालना है, उस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। तीसरी कंपनी जो रिटेल इन्वेस्टर्स को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं थी, लेकिन ये कंपनी लगातार अच्छी रिटर्न्स पिछले एक साल से देती हुई आ रही है। मैं बात कर रहा हूं आईटीसी लिमिटेड की। पिछली दिवाली पे भी मैंने आईटीसी लिमिटेड की बात की थी, तब ये 150-200 के आसपास इसका प्राइस चला करता था, आज 350 के आसपास हो चुका है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला है कि इन कंपनीज में सिर्फ आपको इतनी चीज करनी है कि जब ये कंपनीज अच्छे प्राइस पे आए तब आपको इन कंपनीज में एडिशन करना है, तो एक अच्छी रिटर्न्स आपको मिलने वाली है। अब बात करते हैं चार कंसिस्टेंटली कंपाउंडर कंपनीज के बारे में। ये कंपनी लगातार पिछले कई सालों से आपकी वेल्थ को अच्छा खासा कंपाउंड करते आ रही है। पहली आ जाती है डीमार्ट यानी कि एवेन्यू सुपरमार्ट्स। ये रिटेल सेगमेंट की एक कंपनी है जो एक लगातार एक कंसिस्टेंट रिटर्न्स आपको जनरेट करके दे रही है। दूसरी आ जाती है एशियन पेंट्स। एशियन पेंट्स भी अपने सेक्टर की मार्केट लीडर है जो एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर पिछले 20 सालों में इन्वेस्टर्स के लिए रही है। तीसरी कंपनी आ जाती है पिडिलाइट इंडस्ट्रीज। पिडिलाइट इंडस्ट्रीज भी एक मोनोपोली कंपनी आप मान सकते हैं, अपने सेक्टर में मार्केट लीडर है ये कंपनी। फेविकॉल का ब्रांड इनका है, इसके अलावा डॉक्टर फिक्सिट, फेविक्विक, ये अलग-अलग ब्रांड्स जो अपने सेगमेंट्स में मार्केट लीडर है, एक मोनोपोली वाली पोजीशन रखते हैं। ये कंपनीज आपको एक अच्छी रिटर्न्स जनरेट करके दे सकती हैं। इसके बाद दोस्तों एक बजाज फाइनेंस भी एक ऐसी ही कंपनी है, एनबीएफसी सेक्टर की ये कंपनी है जो लगातार एनबीएफसी सेगमेंट में एक अच्छी रिटर्न्स जनरेट करके आ रही है। पिछले कई सालों से लोग बात करते हैं कि अब शायद ये अच्छी रिटर्न्स ना दे, अब शायद ये अच्छी रिटर्न्स ना दे, लेकिन लगातार अच्छे रिजल्ट्स के बल पर ये कंपनी भी एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर आपके लिए बनी हुई है। उसके बाद आ जाता है इंश्योरेंस सेक्टर। इंश्योरेंस सेक्टर की दो कंपनीज, एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड और दूसरी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी एचडीएफसी लाइफ। अब एचडीएफसी लाइफ को मैं इसलिए ऐड करता हूं क्योंकि मुझे पता है कि लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर अभी काफी ज्यादा स्कोप है इंडिया में ग्रोथ होने का, क्योंकि टर्म इंश्योरेंस के बारे में अब लोगों को थोड़ा बहुत पता लगने लगा है और बहुत सारे लोग अभी भी टर्म इंश्योरेंस नहीं लेते हैं, लेकिन धीरे धीरे जैसे इंडिया में और ज्यादा जागरूकता आएगी तो टर्म इंश्योरेंस की जो डिमांड है वो बढ़ने वाली है। लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर में मुझे एचडीएफसी लाइफ अच्छा लगता है, लेकिन आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, उसके अलावा एसबीआई लाइफ, ये भी कंपनीज हैं जिनमें आप इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। तो जो भी आपको लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी अच्छी लगती है आपको उसमें इन्वेस्ट करना है, लेकिन जो लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर है उसकी ग्रोथ का पार्ट आपको बनना ज़रूरी है, क्योंकि ये एक अच्छी ग्रोथ आने वाले टाइम में आपको जनरेट करके देने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कुछ केमिकल सेक्टर की कंपनीज में। सबसे पहले बात आती है दीपक नाइट्राइट की। लगातार हम लोग बात करते आए हैं अलग-अलग वीडियोस में, इसलिए बहुत ज़्यादा इस वीडियो में मैं इन किसी भी कंपनी के बारे में डिटेल्ड बात नहीं कर रहा हूं। आप लोग कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा किसी भी कंपनी के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल्ड जानकारी चाहिए तो हम सेपरेट वीडियो उस कंपनी पे कर लेंगे। दूसरी कंपनी नवीन फ्लोरिन, यहाँ पर मैंने इस कंपनी के बारे में भी काफ़ी बार आपको अलग-अलग टाइम पे बताया है। और तीसरी गुजरात, गुजरात फ्लोरिन के नाम की कंपनी, ये तीन केमिकल सेक्टर की कंपनी है जो लगातार एक अच्छी ग्रोथ आपको यहाँ पर पोर्टफोलियो में दिखा सकती है और लॉन्ग टर्म में एक अच्छी रिटर्न्स यहाँ पर केमिकल सेक्टर में यहाँ पर इन कंपनीज में आपको देखने को मिल सकती है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो दो थोड़ी सी रिस्की कंपनीज हैं ये जिस पे बात कर रहे हैं। पहला आ जाता है इन्फो एज लिमिटेड। ये company majorly internet based business में है, जिसमें नौकरी डॉट कॉम जैसी एक वेबसाइट इसकी आ जाती है। इसके अलावा भी तीन वेबसाइट ये कंपनी चला रही है, जिसमें से एक जीवन साथी डॉट कॉम जैसी एक वेबसाइट है। तो ये कंपनी भी इंटरनेट बेस्ड कंपनी है, तो फ्यूचर में एक अच्छा ग्रोथ का स्कोप यहाँ पर हो जाता है। और उसके साथ साथ ये कंपनी छोटी कंपनीज में अपना पैसा इन्वेस्ट करती है, जैसे कि जोमेटो, पॉलिसी बाजार जैसी कंपनीज में इसने बहुत ही इनिशियल लेवल पे इस कंपनी ने इन्वेस्ट किया था। और दूसरी कंपनी जो रिस्की कैटेगरी में मैं मानता हूं वो है जोमेटो लिमिटेड। मुझे लगता है कि ये कंपनी भी एक अच्छी ग्रोथ दिखा सकती है। और हमने जब ये 30-40 रुपए पे गया था, हमने बात की थी, कुछ हमने इसमें एडिशंस किए थे और अच्छी रिटर्न्स वहां से इन्वेस्टर्स को इस कंपनी ने ऑलरेडी यहां पर दिए। तो मुझे लगता है कि जोमेटो भी एक अच्छी कंपनी साबित हो सकती है। डिटेल्ड वीडियो में मैंने बात की हुई है क्या इसके रिस्क हैं, तो वो चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। ऑटोमोबाइल सेक्टर में दो कंपनीज जो फ्यूचरिस्टिक ईवी सेक्टर में बहुत ज्यादा काम कर रही है, पहली है टाटा मोटर्स। हालांकि टाटा मोटर्स कंपैरेटिवली ज्यादा रिस्की कंपनी है क्योंकि एक लॉस मेकिंग कंपनी है और बहुत ज्यादा जो इसकी प्रॉफिटेबिलिटी है वो यूके से डिपेंडेंट है, यूके चाइना से जो सेल इनकी होती है, तो वो एक रिस्क फैक्टर टाटा मोटर्स के साथ आता है। दूसरी एमएनएम यानी कि महिंद्रा एंड महिंद्रा, ये कंपनी भी ईवी सेक्टर में बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाने की कोशिश कर रही है और साथ साथ जो मार्केट का ट्रेंड है एसयूवी का, उसको इस कंपनी ने बहुत अच्छा पकड़ा है, उसकी वजह से एक अच्छी ग्रोथ यहां पर एमएनएम के शेयर में भी आपको लॉन्ग टर्म में देखने को मिल सकती है। उसके अलावा फार्मा सेक्टर की एक कंपनी डिविज लैब्स, ये भी काफी अच्छे डिस्काउंट पे इस वक्त आई हुई है और लॉन्ग टर्म में एक अच्छी कंसिस्टेंट कंपाउंडर ये कंपनी रही है जो एक रेगुलर रिटर्न्स इन्वेस्टर्स को जनरेट करके दे सकती है। वहीं अगर आप कैपिटल गुड्स सेक्टर से बात करते हैं तो वहां पर आ जाती है प्रिंस पाइप और एस्ट्रल लिमिटेड जैसी कंपनीज। तो ये कंपनीज पे भी आपको नजर रखनी है, जैसे ही अच्छे डिस्काउंट पे मिले थोड़ा थोड़ा करके ऐड करने के बारे में आप सोच सकते हैं। और आखिरी में कैम्स लिमिटेड, ये कंपनी एक मोनोपोली कंपनी है जो म्यूचुअल फंड्स को सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। तो यहां पर भी बहुत अच्छा स्कोप है क्योंकि बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स हैं मार्केट में, लेकिन ये म्यूचुअल फंड्स को सर्विस प्रोवाइड करने वाली सिर्फ दो ही कंपनी मार्केट में मौजूद हैं। तो ये कंपनी भी एक रेगुलर इन्वेस्टर को, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को एक कंसिस्टेंट रिटर्न्स लॉन्ग टर्म में जनरेट करके दे सकती है। तो दोस्तों ये हैं वो सारी कंपनीज जो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में अच्छी रिटर्न्स दे सकती है। लेकिन आपको एक चीज यहां पर याद रखनी है कि आपको जाते ही इन सब कंपनीज में इन्वेस्ट नहीं करना है, धीरे-धीरे इनमें इन्वेस्ट करना है। कब मौके मिलते हैं वो मैं चैनल पे रेगुलरली बात करता हूं, और जो कंपनीज में आपको अच्छी डिस्काउंट मिलेगी मैं बार-बार वीडियो बनाकर उन कंपनीज पे बात करता रहूंगा कि ये कंपनीज ले लो, ये कंपनीज ले लो। अब आपके ऊपर है ये कि अगर आपको ये कंपनीज का सेक्टर अच्छा लगता है, कंपनी अच्छी लगती है, तो आप इन कंपनीज में उस वक्त इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि कंपनीज के साथ-साथ आप किस प्राइस पे उस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं ये चीज भी जानना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि उसी के कॉम्बिनेशन से अच्छी कंपनी को अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस पे अगर आप खरीदेंगे तो ही आप एक अच्छी वेल्थ क्रिएट करेंगे। इसीलिए हम जब भी इन कंपनीज में डिस्काउंट लगता है तो हम लोग वीडियो बनाकर उस चीजों पे डिस्कशन करते हैं। बस आपको करना इतना होगा कि जब इनमें डिस्काउंट आएगा तो आपको हिम्मत करनी है और इन्वेस्ट करना है। और दोस्तों जैसे मैंने आपको शुरू में वीडियो में बताया था, KukuFM का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, दिवाली सेल का फायदा उठा सकते हैं 50% डिस्काउंट सब्सक्रिप्शन पे और 10 लाख रुपए तक के इनाम जीतने का मौका। तो जाकर डाउनलोड कीजिए और बुक सुनना शुरू कीजिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपकी हेल्प होगी और ये जितने भी शेयर्स हैं इनमें से जो भी शेयर्स आपको अच्छे लगते हैं उनमें इन्वेस्ट करके आप अच्छी रिटर्न्स जनरेट करेंगे। ये वीडियो किसी भी तरह की रिकमेंडेशन नहीं है, मैं सिर्फ ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पस के लिए बना रहा हूं। ये सारी वीडियो जो शेयर्स हैं ये मेरे पोर्टफोलियो में भी काफी सारे शेयर्स हैं, तो मेरी जो ओपिनियन है वो काफी बायस्ड भी हो सकती है। आपको जो कंपनीज अच्छी लगती हैं उनमें आप रेगुलरली इन्वेस्ट करिए और मुझे पूरी उम्मीद है कि एक अच्छी रिटर्न्स आप जनरेट करेंगे, एक अच्छी वेल्थ आप अपने और अपने परिवार के लिए जनरेट कर पाएंगे। मेरी तरफ से बस इतना ही। एक बार फिर से आप सभी लोगों को दिवाली की बहुत-बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।